नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, शरीर में दिखें ये लक्षण तो समझिए कैल्शियम की कमी है। समय रहते जान जाइए वरना बुढ़ापा एक खाट पर सिमट कर रह जाएगा। कैल्शियम की कमी सिर्फ दो रुपये में आप दूर कर सकते हैं। यह आज का टॉपिक आप सभी के लिए। शरीर के लिए ज़रूरी पोषक तत्वों में से एक कैल्शियम भी है, जो शरीर के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। हड्डियों को और दांतों की मजबूती के लिए कैल्शियम ज़रूरी पोषक तत्व है। हर किसी को एक दिन भर में कैल्शियम की एक निश्चित मात्रा की ज़रूरत भी होती है। एक स्वस्थ मनुष्य को दिन भर में 1000 से 1200 मिलीग्राम कैल्शियम की आवश्यकता होती है। वहीं गर्भवती महिलाओं को पूरे दिन में 1200 से 1300 मिलीग्राम कैल्शियम की आवश्यकता होती है। आजकल न सिर्फ बुढ़ों में बल्कि जवान और बच्चों में भी कैल्शियम की काफ़ी कमी देखी जा रही है। हम बता रहे हैं कुछ लक्षण जिनसे आप जान पाएंगे कि आपके शरीर में कैल्शियम की कमी है। जी हाँ, हड्डियों में कमजोरी। कैल्शियम हड्डियों के बनने में मदद करता है और इसकी कमी होने पर इसका पहला लक्षण हड्डियों पर दिखाई देता है। कैल्शियम की कमी से हड्डियां कमज़ोर हो जाती हैं और फ्रैक्चर होने की संभावना बढ़ जाती है। कैल्शियम कमी से उम्र के साथ ऑस्टियोपोरोसिस का होने का खतरा भी बढ़ जाता है। मांसपेशियों में खिंचाव। जी हाँ, मसल्स के निर्माण में कैल्शियम की अहम भूमिका होती है। शरीर में कैल्शियम की कमी होने पर इसका सीधा असर मांसपेशियों पर पड़ता है और उनमें खिंचाव होने लगता है। इसकी कमी से खासतौर पर जांघों और पिंडलियों में असहनीय दर्द होता है। नाखूनों का कमज़ोर होना। आपके नाखून भी एक तरह की हड्डियां ही होती हैं, इन्हें भी बढ़ने और मजबूत होने के लिए कैल्शियम की ज़रूरत होती है। कैल्शियम की कमी से नाखून कमज़ोर होने लगते हैं और आसानी से टूट जाते हैं। शरीर में कैल्शियम की कमी होने पर नाखूनों पर सफ़ेद निशान दिखने लगते हैं। दांतों का कमज़ोर होना। शरीर में मौजूद 99% कैल्शियम हड्डियों और कैल्शियम की कमी से दांतों में दर्द और झनझनाहट होने लगती है और दांत कमज़ोर होकर टूटने लगते हैं। छोटे बच्चों में कैल्शियम की कमी से दांत देर से निकलते हैं। थकान। कैल्शियम की कमी से हड्डियों और मांसपेशियों में दर्द रहने की वजह से शरीर पे थकान होने लगती है। इस वजह से नींद न आना, डर लगना और तनाव जैसी समस्याएं होने लगती हैं। महिलाओं में बच्चे के जन्म के बाद अक्सर कैल्शियम की कमी हो जाती है और वे थकान महसूस करने लगती हैं। मासिक धर्म में अनियमितता। महिलाओं में कैल्शियम की कमी की वजह से मासिक धर्म देर से और अनियमित तौर पर होता है। मासिक धर्म से पहले कैल्शियम की कमी के कारण ज़्यादा दर्द होता है और खून भी ज़्यादा आता है। कैल्शियम महिलाओं के गर्भाशय और ओवेरियन हार्मोन्स के विकार में मदद करता है। जल्दी जल्दी बीमार पड़ना। जी हाँ, कैल्शियम रोग प्रतिरोधक क्षमता को बनाए रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इसके अलावा ये श्वसन तंत्र ठीक रखता है और आंतों के संक्रमण को रोकता है। कैल्शियम की कमी होने पर व्यक्ति जल्दी जल्दी बीमार पड़ने लगता है।
बालों का झड़ना, बालों के विकास में कैल्शियम की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। इसकी कमी से बाल झड़ने लगते हैं और रूखे हो जाते हैं। अगर आपको ऐसी समस्या है तो ये शरीर में कैल्शियम की कमी का संकेत हो सकता है। बढ़ती हुई उम्र के साथ व्यक्ति का डाइजेशन कमज़ोर होने लगता है। आमतौर पर 30 की उम्र पार करने के बाद बॉडी आसानी से डाइट में शामिल यानी कि कैल्शियम को पूरी तरह से ऑब्जॉर्ब नहीं कर पाती है। ऐसे में शरीर में कैल्शियम की कमी होने का खतरा आम बात हो जाती है। इसके अलावा ज़्यादा मीठा खाने या अनहेल्दी डाइट होने के कारण भी शरीर में कैल्शियम की कमी हो जाती है। वहीं महिलाओं में गर्भावस्था के दौरान बेबी की बोन डेवलपमेंट प्रोसेस के समय महिला के शरीर में कैल्शियम का लेवल कम होने लगता है। इसके साथ ही बच्चों को ब्रेस्ट फीड करने वाली माओं के शरीर में भी कैल्शियम की कमी हो सकती है। आइए इससे बचने के कुछ आसान और घरेलू उपाय हम आपको बताते हैं, जो सिर्फ दो रुपए के खर्च पर आप प्राप्त कर सकते हैं। अदरक की चाय, डेढ़ कप पानी में एक इंच अदरक का टुकड़ा पीस कर डालें और उसे उबालें। जब पानी एक कप रह जाए तो उसे चाय की तरह पिएं। इससे आपके शरीर में कैल्शियम की मात्रा की पूर्ति हो जाएगी। जीरे का पानी, रात भर दो गिलास पानी में जीरा भिगो कर रखें। सुबह उस पानी को उबालें। जब पानी आधा रह जाए तो उसे छान करके पिएं, आपको लाभ होगा। तिल, रोजाना दो चम्मच भुने हुए तिल का सेवन करें। स्वाद बदलने के लिए तिल की चिक्की और लड्डू भी खा सकते हैं। रागी, हफ्ते में कम से कम दो बार रागी से बनी हुई इडली, दलिया या चीला खाएं। इससे पर्याप्त मात्रा में कैल्शियम आपको मिलेगा। अंजीर और बादाम, रात भर पानी में चार बादाम और दो अंजीर भिगो करके रखें। सुबह इन्हें चबा करके खा लें। स्प्राउट्स, नाश्ते या शाम के समय हल्की भूख में एक बाउल स्प्राउट्स खाएं। नींबू पानी, रोजाना शाम को एक गिलास नींबू पानी पिएं। दिन भर में कोई एक खट्टा फल खाने से भी फायदा मिल सकता है। सोयाबीन, सप्ताह में एक बार सोयाबीन की सब्जी खाएं या खाने में सोयाबीन की मात्रा बढ़ाएं। सुबह की धूप, रोजाना सुबह आठ बजे से पहले करीब दस मिनट धूप में बिताएं, आपको फ़ायदा होगा। जी हाँ दोस्तों, तो ये वो कुछ जानकारी थी जिसके सहारे आप अपने शरीर में कैल्शियम की कमी को पूरा कर सकते हैं। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।